बहुत दिनों से आप किसी स्त्री के पीछे पड़े हुए हैं, लेकिन वह स्त्री आपसे मोहब्बत नहीं करती है, प्यार नहीं करती है, बात नहीं करना चाहती है, लेकिन आप चाहते हैं कि वह आपके प्यार में दीवानी हो जाए, आपके प्यार में मदहोश हो जाए और सिर्फ आपसे ही प्यार करे, आपसे इतना मोहब्बत करे कि आपके बिना वह एक मिनट भी नहीं रह पाए। आज मैं इस वीडियो में आप सभी को एक ऐसा Vashikaran totka बताने वाला हूं जिसको करके आप किसी भी स्त्री को अपने प्यार में बेचैन कर सकते हैं, अपने प्यार में दीवानी बना सकते हैं। देखिएगा, रूठा हुआ प्यार भी होगा तो पल भर में दौड़ता हुआ आपके पास में आ जाएगा। प्यार में जीत हासिल करने के लिए ये बहुत ही अचूक शक्तिशाली स्त्री और पुरुष Vashikaran totka है। देखिएगा, प्यार में धोखा तो सभी कोई को मिलता है, ऐसा बात नहीं है कि प्यार में धोखा नहीं मिलेगा, ठीक है ना। अभी मिले या बाद में मिले, प्यार में धोखा मिल ही जाता है। लेकिन जब प्यार में धोखा मिलता है तो आदमी क्या होता है, अंदर से टूट जाता है। लेकिन बस एक विश्वास होता है कि वो हमारे पास आएगी तो आएगी, वो हमसे प्यार करेगी तो करेगी। मेरे भक्तों, बस आपको ये छोटी सी Vashikaran totka करने की देरी है। इस Vashikaran विद्या से आप देखते रहिए कैसे घर बैठे आप किसी को भी अपना बना सकते हैं, किसी के भी दिल में अपने लिए जगह बना सकते हैं। देखिएगा मेरे भक्त लोग, बहुत सारे Vashikaran करके यदि आप थक चुके हैं, आपका प्यार आपसे बात नहीं कर रही है, दूर जा रही है, किसी और से प्यार करती है, यानी कि आपको धोखा दे दी है, आपके नंबर को ब्लॉक कर दी है, यानी कि आपके लव लाइफ में, आपके जीवन में आपकी जो भी समस्या हो, बस एक ही समाधान है, Vashikaran. और इस Vashikaran के विद्या से आज मैं आप सभी को एक ऐसा Vashikaran totka बताने वाला हूं जिसको घर बैठे सिर्फ स्त्री के नाम से आप उसको अपने वश में कर सकते हैं। मेरे भक्तों, बस आपको करना क्या होगा, उस स्त्री का नाम एक सादे कागज पे लिखना है और उस कागज को जलाना है।
बस जलाते ही उसके दिल में, आपके प्यार के दिल में, उस स्त्री के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाएगा। वो आपसे बात करने लगेगी, मोहब्बत करने लगेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी, पल पल आपके प्यार में टपने लगेगी। प्यार में जीत हासिल करने के लिए ये बहुत ही शक्तिशाली अचूक स्त्री Vashikaran totka है। मेरे भक्तों, यह आजमाया गया है और इतना आसान है कि आप घर बैठे आसानी से कर सकते हैं। सिर्फ सादे कागज के ऊपर उस स्त्री का नाम लिखना है, उस प्यार का नाम लिखना है जिसको अपने वश में करना चाहते हैं, जिसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं। बस देखते रहिए, जैसे ही नाम लिख करके उसको जलाइएगा, ये अपना असर दिखाना शुरू कर देगा और वह स्त्री आपसे मोहब्बत करना शुरू कर देगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। कैसे करना है आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। और सावधान रहिएगा, सतर्क रहिएगा। नीचे कमेंट में जो भी कोई नंबर देता है उस पर कॉल नहीं करना है, वो सब फ्रॉड होता है और Vashikaran के नाम पे किसी को पैसा नहीं देना है। मेरे भक्तों देखिएगा, मेरे भक्तों, जिस भी स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं, अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं, जिसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, बस उसका नाम एक छोटे से सादे कागज़ के ऊपर लिख दीजिए। एक छोटे से सादे कागज़ के ऊपर लिख दीजिए उसका नाम। उसका नाम लिखने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, उसके ऊपर हल्दी का लेप लगाना है। जो कागज जिस पे स्त्री का नाम लिखे हैं, जिस पे लड़की का नाम लिखे हैं, जिसको लड़की को अपने वश में करना चाहते हैं, जिसका नाम आप कागज पे लिखे हैं, उस कागज पे क्या करना है, हल्दी का लेप लगाना है। हल्दी का लेप जैसे ही लगा दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, पतला सा, एकदम ज़्यादा मोटा लेप नहीं लगाना है, पतला सा हल्दी का लेप ऊपर से और नीचे से, पीछे से क्या करना, हल्दी का लेप लगा देना है। हल्दी का लेप जैसे ही लगा दीजिएगा, अपने मन मुताबिक आपको जहाँ भी सुविधा मिले आप वहाँ पे, यानी कि किसी भी चौराहे पे जा कर के आपको क्या करना है, उसको जलाना है उस कागज़ को। कब जलाना है, हल्दी का लेप लगा दीजिएगा, उसको अपने छत या छप्पर पे करीबन से करीबन दो से तीन घंटे तक रख दीजिएगा सूखने के लिए। उसके बाद में अपना असर दिखाएगा। उसके बाद में किसी भी चौराहे पे ले जाकर इसको जला देना है। जलाते समय क्या बोलना है ताकि वो आपसे मोहब्बत करने लगे, आइए बताते हैं। सबसे पहले बता दूं कि चौराहा क्या है। मेरे भक्त लोग, जहाँ पे सुनसान जगह है, जहाँ से दो तीन चार रास्ते गुजरते रहते हैं, जवान रहता है, सुनसान जगह है जहाँ पे मोर मार जो रास्ता होता है वहाँ पे आप चले जाइए, ठीक है ना। और आपको क्या करना है, वहीं पे ले जाकर आप दक्षिण या पूरब दिशा की ओर घूम करके आपको क्या करना है, इस कागज़ को जलाना है। जलाते समय अपने मन में उस स्त्री का नाम बार-बार लेते रहना है, उस लड़की का नाम बार-बार लेते रहना है, उस पुरुष का नाम बार-बार लेते रहना है जिसको अपने वश में करना चाहते हैं। और जैसे ही उसका नाम बार-बार लेते रहिएगा, वो कागज जैसे ही जलेगा तो उसका राख बनेगा ही बनेगा। और उसके राख को ले लेना है और उस स्त्री का सात बार नाम लेकर, यानी कि अपने प्यार का सात बार नाम लेकर किसी भी बहते हुए पानी में आपको क्या करना है, उस राख को विसर्जन करना है, उस राख को बहाना है। जैसे ही इसको पानी में बहाइएगा और एक बात बोल देना है कि जाइए और उसको मेरे साथ जल्द ही लेकर आइए, बस इतना बात बोलना है और उसको पानी में बहा देना है। चमत्कार आप खुद देखिएगा कि जैसे इसको पानी में बहाइएगा उसी दिन से या उसके अगले दिन से वह आपके वश में हो जाएगी, आपसे मोहब्बत करने लगेगी, पल पल आपके प्यार में तड़पेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। बस सही तरीके से आपको करना है। और यदि आपको समझने में जहां दिक्कत हुआ है नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, हम आपकी जरूर मदद करेंगे। और साथ में साथ सावधान रहिएगा कि नीचे कमेंट में बहुत सारे लोग फेक नंबर देते हैं, फ्रॉड नंबर देते हैं कि हम Vashikaran करेंगे, वो Vashikaran करेंगे और आप लोग उससे फ्रॉडिंग करेंगे, पैसा ठगेंगे। इसलिए सावधान रहे, सतर्क रहे, Vashikaran के नाम पे किसी को पैसा नहीं देना है। मेरे भक्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।